नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप और दोस्तों ये हमारे एक वैद्य भाई हैं और दूसरे साथ में मेरे स्टूडेंट गौरव। ये पहले भी इनके बारे में मैंने आपको बताया था कि ये मेरा स्टूडेंट गौरव है और इनके पिताजी जो हैं वो एक बहुत ही पहुँचे हुए वैद्य हैं और ये थायराइड और बच्चेदानी की रसौली का ट्रीटमेंट करते हैं बहुत ही शानदार वाला, जो बंदा हर जगह से फेल हो चुका है, कहीं से सही नहीं हुआ थायराइड और बच्चेदानी की रसौली का, वो ये परमानेंट ठीक करते हैं। और दोस्तों ये दोनों ही चीज़ें लाइलाज है, मेडिकल साइंस ने इन चीज़ों को लाइलाज घोषित कर रखा है कि इनका कोई इलाज नहीं, बच्चेदानी की रसौली है तो ऑपरेशन करके बच्चेदानी को ही निकालना पड़ता है, और अगर थायराइड की दिक्कत है तो उसकी परमानेंट टैबलेट चलती है, और अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर वो थायराइड ग्रंथि को ही निकाल देते हैं। तो दोस्तों ये हमारे वैद्य भाई हैं, इनके पास इस चीज़ का परमानेंट ट्रीटमेंट है, तो मैं आपका इनके साथ इंट्रोडक्शन करवाता हूँ।
नमस्कार दोस्तों, हमारा बहुत पुराना बाबा दादाओं के समय से ही आयुर्वेद का काम चला आ रहा है। हमारी दादी 107 साल की हैं, जो आज भी जीवित हैं और 32 दांत उनके आज भी हैं, गन्ना चूसती हैं। यह आयुर्वेद की देन है और वो स्त्रियों का इलाज करती थी। उसी समय से हमारे पिताजी ने आयुर्वेदाचार्य किया और अब हम आयुर्वेद का काम कर रहे हैं। ये समझ लीजिए कि बच्चेदानी की रसोली सिस्ट फाइब्रॉइड जो रिपोर्ट में आई हुई है, तीन महीने में रिपोर्ट कराने से पेशेंट की जो साइज बड़े हैं तो 50 परसेंट मिलेगी और जो छोटी साइज की है तीन महीने में साफ हो जाएगी। ये रसोली का ट्रीटमेंट और थायराइड का ट्रीटमेंट बहुत पुराने से हम करते हुए आ रहे हैं और पूर्ण अनुभव के साथ में। थायराइड का तो एक महीने बाद हम रिपोर्ट करा देते हैं मरीज की, एक महीने में रिपोर्ट आ जाएगी, एक महीने की दवाई में रिजल्ट आपके सामने। कितने ही मरीजों पे इसका परीक्षण हो चुके हैं। दो, वैसे तो सभी रोगों का इलाज है हमारे यहाँ, ग्रहणी रोग है, संग्रहणी, बहुत रोग हैं, सभी का इलाज करते हैं, लेकिन दो का इतना पेटेंट है कि आप इसमें कोई निराशा वाली बात नहीं है। थायराइड और बच्चेदानी की रसोली, इसका गारंटी का ट्रीटमेंट परमात्मा की दया से बहुत अच्छे से करते हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि इन्होंने बताया, बच्चेदानी की रसौली और थायराइड, इस चीज़ के ये हजारों मरीज ठीक कर चुके हैं। और दोस्तों, हमारे सामने के ही कई मरीज इन वैद्य जी से ठीक हुए हैं। हमारी फैमिली के भी एक दो केस थे थायराइड के, तो वो ठीक हुए हैं। और आज इनसे मुलाकात हुई, बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई। तो मैंने सोचा और भी बहुत सारे लोग हैं जो थायराइड से परेशान हैं, बच्चेदानी की रसौली से परेशान हैं, तो उनके लिए इन्होंने आज मुझे वो फार्मूला भी बताया है। और ये दवाइयाँ यहाँ पे पड़ी हैं, ये दे के भी जा रहे हैं कि ये आप खिलाओ। जबकि दोस्तों पहले भी इनकी दवा हम खिला चुके हैं, मगर उसके बावजूद भी ये मुझे दवा दे के जा रहे हैं। तो ये अब मैं मरीजों को खिलाऊंगा। दोस्तों हंड्रेड परसेंट इसके रिजल्ट आएंगे, वो मुझे पता है, पहले भी देखे हैं। और किसी को भी अगर दवा मंगवानी हो थायराइड की या बच्चेदानी की रसौली की, तो वो हमसे मंगवा सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज करें और ये दवा आप मंगवा सकते हैं। बाकी दोस्तों ये हमारे स्टूडेंट गौरव, तो इनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ कि लगभग तीन साल इन्होंने अपने लाइफ के बेकार किए हैं, जो बहुत ही कीमती समय था तीन साल का। अब वो ख़राब इसलिए इन्होंने किया कि ये करना चाहते हैं M B B S, M B B S करना चाहते थे। तो इनके पिताजी ने इन्हें कहा कि आप एम बी बी एस ना करके बी एम एस करो। तो शुरू में तो बात मानी नहीं, मगर धीरे धीरे जैसे जैसे इन्होंने देखा अपने पिताजी को कि किस किस तरीके के मरीज इनके पास आते हैं और ठीक होते हैं। और फिर दोस्तों इनकी खास रिलेशन के ही कुछ मरीज थे जिन्हें गांठ की और थायराइड की प्रॉब्लम थी, और उनके दो लड़के एमबीबीएस कर रहे हैं, एक लगभग कर चुका और एक ने स्टार्ट किया है। तो अब वो उनके माता पिता, उनके फैमिली मेंबर इनके पास आके इलाज करवा रहे हैं, और जो इस लड़के कर रहे हैं कोर्स, उनके जो प्रोफेसर हैं वो उस चीज़ को कह रहे हैं कि हाँ जी थायराइड का कोई इलाज नहीं। एक एमडी डॉक्टर प्रोफेसर कह रहा है कि थायराइड का कोई इलाज नहीं, बच्चेदानी की रसौली का कोई इलाज नहीं, और उनके उन बच्चों के रिश्तेदार, ये उनके मामा जी लगते हैं, और ये इस चीज़ का इलाज कर रहे हैं और जड़ से उस चीज़ को ख़त्म कर रहे हैं। तो उसके बाद ये मेरे स्टूडेंट गौरव ने जब देखा कि ये इतना कारगर है आयुर्वेद, तो उसके बाद इनकी इनका जो इंटरेस्ट था वो आयुर्वेद में बढ़ा और इन्होंने अपना बीएमएस में अब एडमिशन करवाना है। और उसके बाद फिर जब मैंने ट्रेनिंग स्टार्ट की तो ये मेरे पास आए। तो फिर यहाँ पे आके इन्होंने देखा कि किस तरीके से हम मरीजों को ठीक करते हैं और किस तरीके से मरीज हमारे गुण गाते नहीं थकते। तो ये सब देखने के बाद अब ये बीएमएस में एडमिशन करवाने वाले हैं। और दोस्तों बाकी जितने भी मेरे भाई बंधु हैं, हमारी वीडियो देखने वाले जितने भी वैद्य भाई हैं, वो आयुर्वेद को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं और ज़्यादा से ज़्यादा आयुर्वेदिक दवाइयों का इस्तेमाल करें और एलोपैथी को कम से कम इस्तेमाल करें और ना करें तो बहुत अच्छा है। बाकी दोस्तों आयुर्वेद के एक्सपीरियंस में जो हमें हुए हमारे सामने के घटनाएं, वो उन चीज़ों के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में। बाकी फ़िलहाल ये आपको आज बच्चेदानी की रसौली और थायराइड, इन दो चीज़ों का ट्रीटमेंट हमारे वैद्य भाई के पास परमानेंट है। जिस किसी को भी ये दवा मंगवानी हो मंगवा मंगवा सकता है। धन्यवाद।